नमस्कार, हिमाचल की खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। खबरों की शुरुआत करने से पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस को मिला एक और झटका। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल की मौजूदगी में महाजन ने ज्वाइन की बीजेपी पार्टी के कार्यकर्ता अध्यक्ष ने कहा पार्टी को अलविदा। शिमला में निजी स्कूलों की मनमानी पर छात्र अभिभावक मंच का हल्ला बोल प्रदर्शन। अभिभावकों ने किया शिक्षा निर्देशालय का घेराव, स्कूलों की मनमानी पर रोक लगाने की मांग। हिमाचल में संयुक्त बेरोजगार मंच ने जताया आउटसोर्स पॉलिसी का विरोध, कहा परीक्षित बेरोजगारों को रोजगार दे सरकार, मांग न मानने पर चुनाव का करेंगे बहिष्कार। नूरपुर कांगड़ा में शुरू हुई राजनीतिक गर्माहट, सवालों के कटघरे में प्रत्याशी रणवीर सिंह निक्का, कांग्रेस के पदाधिकारियों ने निक्का पर उठाया सवाल। पूर्व मंत्री विजय सिंह मनकोटिया ने दिया बयान, बयान के बाद सुधीर शर्मा के पक्ष में उतरे उनके समर्थक, कहा कांग्रेस से टिकट न मिलने से बौखलाए मनकोटिया। आपको बता दें कि शिमला में ही पी एफ आई पर केंद्र सरकार ने बैन लगाया है। वहीं सी एम जयराम ठाकुर ने केंद्र सरकार के कदम का स्वागत किया है और कहा है कि मोदी और अमित शाह के सामने देश सर्वोपरि है और उन्होंने पी एम मोदी और अमित शाह को पी एफ आई पर बैन लगाते हुए बधाई भी दी है। और इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि पी एफ आई की गतिविधियां संदिग्ध पाई गई थीं और कुछ विघटनकारी ताकतें लंबे समय से नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही थी, ऐसे में उनके खिलाफ कार्रवाई बनती है।
स्वागत योग्य है और इनकी गतिविधियां संदिग्ध पाई गई थी और एक बार नहीं अनेक जगह सबूत साक्ष्य काफ़ी इस हद तक जो है वो प्राप्त हुए। उसके बाद इस दिशा में आगे कदम जो बढ़ाया गया है, इन पर बैन किया गया, बैन लगाया गया है। इसके लिए मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को और केंद्रीय गृह मंत्री आदरणीय श्री अमित शाह जी को बधाई देता हूं और इस निर्णय का मैं स्वागत करता हूं।
सर, आपको लगता है कि ऐसी जो देश विरोधी संगठन है और भी अगर ऐसे हैं तो उनको आइडेंटिफाई किया है?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जी के सामने देश सर्वोपरि है। सदैव उन्होंने अपनी बात में इस बात का जिक्र किया है और ऐसे में जिस प्रकार से कुछ विघटनकारी ताकतें देश को जो है वो काफ़ी लंबे समय से इस तरह से गतिविधियों के माध्यम से नुकसान पहुंचा रही है, उनके खिलाफ कार्रवाई बनती है। और मैं समझता हूं कि यह सही निर्णय है और इस निर्णय के माध्यम से बहुत सारे जो लोग जो देश के प्रति अच्छा नहीं सोचते हैं उनको अब अच्छा सोचने पर
चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। सीएम जयराम ठाकुर ने हर्ष महाजन के बीजेपी में शामिल होने पर एक बयान में कहा कि हर्ष महाजन कांग्रेस के सीनियर लीडर थे, उनके बड़े परिवार स्वागत है। और वहीं उन्होंने कांग्रेस पर तंज कसते हुए कहा कि कांग्रेस ने पार्टी को इकट्ठा रखने के लिए चार कार्यकारी अध्यक्ष बनाए थे और उनमें से दो अब हमारे साथ आ गए हैं और कांग्रेस के कई और नेता भी हमारे संपर्क में हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि कांग्रेस पर कनबा देश भर में बिखर रहा है और ये बात कांग्रेस के समझनी होगी। और राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा पर निकले हैं और कांग्रेस के बड़े नेता कांग्रेस छोड़ो पर निकले हुए।
सही मायने में कांग्रेस को इकट्ठा रखने के लिए चार कार्यकारी अध्यक्ष बनाए थे और चार कार्यकारी अध्यक्ष में से दो हमारे साथ आ गए। मैं हर्ष महाजन जी का, कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, पूर्व मंत्री हैं, उनका अपनी पार्टी में स्वागत करता हूं। बड़े परिवार में आकर के आप हम सबके साथ मिलकर के काम करेंगे अब। और निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी के लिए ये सोचने का विषय है कि आखिरकार कैसे संभालना है। चार में से दो तो निकल गए और स्वाभाविक रूप से आज किसी और को बनाने की कोशिश करेंगे, लेकिन बिखरता कुनबा कांग्रेस पार्टी का पूरे देश भर में बिखर इस कदर गया है कि उसको समेटना कठिन है।
और भी सर और भी सर
सर सुधीर शर्मा सुधीर शर्मा जी का नाम भी आ रहा है सर, क्या बातचीत होगी?
और भी सर संपर्क में।
लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग होंगे, इस बारे में अभी तक टिप्पणी करना उचित नहीं है, आगे आने वाले समय में देखेंगे।
सर आपने बोला कि दो आगे दो बाकी रहते, क्या दो बाकी भी आ गए?
तो हम तो कोशिश यही करेंगे कि बाकी।
हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष हर्ष महाजन ने बीजेपी ज्वाइन कर ली है और मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि वीरभद्र सिंह सरकार में मंत्री रहे हर्ष महाजन ने दिल्ली में केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल की मौजूदगी में बीजेपी ज्वाइन की है। इस दौरान महाजन ने कहा है कि वे लगभग पैंतालीस साल कांग्रेस में रहे और इस दौरान कोई चुनाव नहीं हारा है। और साथ ही उन्होंने कहा है कि जब तक वीरभद्र सिंह थे तब तक कांग्रेस थी और अब कांग्रेस दिशा विहीन हो गई है, इसलिए उन्होंने पार्टी छोड़ने का फैसला लिया है। आपको बता दें कि वहीं केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने इस अवसर पर कहा है कि हम सब के लिए खुशी की बात है कि हिमाचल के वरिष्ठ नेता जिन्होंने पैंतालीस साल तक सार्वजनिक जीवन में रहकर सेवा की और जिस प्रकार से हिमालय में बीजेपी की सरकार ने सेवा की है और पीएम नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश में जो ऐतिहासिक काम हो रहा है उन सब विषयों के साथ वे जुड़ना चाहते हैं। साथ ही उन्होंने कहा है कि पहाड़ी राज्य उत्तराखंड में जिस तरह से फिर से बीजेपी की सरकार बनी और उसी तरह हिमाचल में भी बीजेपी की सरकार बनेगी।
हम सब के लिए बहुत खुशी की बात है कि हिमाचल प्रदेश के वरिष्ठ नेता, जिन्होंने लगभग पैंतालीस वर्ष तक, पैंतालीस इयर्स हिमाचल प्रदेश की, हिमाचल प्रदेश की जनता की अलग-अलग पदों पर रहकर सेवा करी। एक ऐसा व्यक्तित्व जिसने राजनीति में रहकर भी एकदम साफ सुथरी अपनी छवि जिंदगी भर बनाई।
लोकप्रिय हैं। मोदी जी की नीतियाँ ही वो स्ट्रॉन्ग गवर्नेंस देते हैं और स्ट्रॉन्ग ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर देते हैं। उनका गुड गवर्नेंस है, उनकी लोकप्रियता है, उनका दूरदृष्टिकोण है। नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे मोदी जी ने हमारे को प्राउड किया है। मैं आपको बताना चाहूँगा भाइयों कि अगली इलेक्शन आने वाली है और इस वक्त भारतीय जनता पार्टी रिपीट करेगी, रिपीट करेगी अच्छे मार्जिन से।
चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। हिमाचल प्रदेश में निजी स्कूलों की मनमानी के खिलाफ छात्र अभिभावक मंच के शिमला में ही स्थित शिक्षा निर्देशालय के बाहर हल्ला बोला गया है। आपको बता दें कि छात्र अभिभावक मंच का आरोप है कि निजी स्कूल मनमाने ढंग से फीस में बढ़ोतरी कर रहे हैं, जिसे छात्र लेकर अब परेशान भी नजर आ रहे हैं। अभिभावक मंच लगातार छह सालों से आंदोलनरत है और लेकिन सरकार की शह पर शिक्षा निर्देशालय निजी स्कूलों की मनमानी पर रोक नहीं लगा रहा है। यदि आने वाले समय में भी सरकार नहीं मानती है तो छात्र अभिभावक मंच इसी तरह प्रदर्शन करता रहेगा। और वहीं छात्र अभिभावक मंच के संयोजक विजेंद्र मेहरा ने सरकार से निजी स्कूल नियामक आयोग के गठन की मांग की है ताकि निजी स्कूलों की मनमानी पर रोक लगाई जा सके। वहीं हिमाचल प्रदेश में तीन हजार सात सौ पंद्रह निजी स्कूलों में प्रदेश के करीब दस लाख विद्यार्थी और सात लाख अभिभावक प्रत्यक्ष तौर पर जुड़े हैं।
आपको मालूम है कि छात्र अभिभावक मंच पिछले छः वर्षों से लगातार जो निजी स्कूलों की मनमानी लूट है और भारी फीसें हैं उसके संदर्भ में अपनी आवाज़ को मुखर करता रहा है। और हमारा ये मानना है कि जिस तरीके से हिमाचल प्रदेश के अंदर ये तीन हज़ार चार सौ पंद्रह स्कूल, जिसमें सात लाख के करीब विद्यार्थी पढ़ते हैं, जिनके दस लाख अभिभावक हैं, एक बहुत बड़ा समुदाय है हिमाचल प्रदेश के अंदर, लाखों लाखों, जो सीधे रूप में निजी स्कूलों की नीति से प्रभावित हैं। हम लगातार पिछले कई वर्षों से इन निजी स्कूलों के संचालन के लिए कानून और रेगुलेटरी कमीशन स्थापित करने की मांग करते रहे हैं। इस संदर्भ में समय समय पर मुख्यमंत्री से, शिक्षा मंत्री से, शिक्षा निदेशक से, शिक्षा सचिव से, अनेकों अधिकारियों से हम मिलते रहे हैं। आज भी हमारा ये कहना है कि ये सरकार जो है, क्योंकि अब बहुत जल्द जो है चुनाव आने वाले हैं, और हमारा इस सरकार से ये कहना है कि दो साल पहले जो आपने प्रारूप तैयार किया था कानून का, अब वक्त आ गया है कि सरकार के जाने से पहले उस प्रारूप को आप लागू।
चुनावी साल में हिमाचल प्रदेश में हर वर्ग अपनी मांगों को लेकर सड़कों पर उतर रहा है। वहीं आज संयुक्त बेरोजगार परिष्कृत मंच सरकार की ओर से ही प्रस्तावित आउटसोर्स पॉलिसी के विरोध में सड़कों पर उतर आया है और मंच का कहना है कि सरकार पढ़े लिखे युवाओं को गुमराह करने का काम कर रही है। उन्होंने सरकार से मांग की है कि वोट बैंक को देखते हुए आउटसोर्स पॉलिसी पर काम कर रही है, जबकि सरकार को परीक्षित बेरोजगारों को रोजगार देने के बारे में सोचना चाहिए। वहीं संयुक्त बेरोजगार मंच ने आक्रोश पद यात्रा के जरिए सरकार को बीस सूत्रीय मांग पत्र में ही सभी भर्तियां कर्मचारी चयन आयोग की प्रक्रिया के तहत ही करने का आह्वान किया है और मांगे पूरी नहीं होने पर आने वाले विधानसभा चुनाव का बहिष्कार करने का भी बात कह दी है।
हमारे द्वारा आज पद यात्रा निकाली की एक मुहिम चलाई गई थी, जिसमें हमने बीस सूत्री मांग पत्र सौंपने के लिए सीधे मुख्यमंत्री को सौंपना था। जो आजकल बेरोजगारी चली है, उसमें हमने पहले एक आउटसोर्स का जो मुद्दा गरमाया है हिमाचल प्रदेश में, जिसमें अधिकतर व्यक्ति without R and P rule से बने हैं, जिसमें सीधा ना सीधा अवहेलना हो रही है। और दूसरा मुद्दा हमारा एस एम सी है, जो एक बैकडोर शिक्षक भर्ती हुई थी, उसके बारे में हमने इसमें पदयात्रा है।
वहीं नूरपुर कांग्रेस के पदाधिकारी के आजाद प्रत्याशी के तौर पर मैदान में उतर रहे रणवीर सिंह निक्का को सवालों के कटघरे में खड़ा कर दिया गया है। कांग्रेस के पूर्व ब्लॉक समिति अध्यक्ष संदेश डडवाल ने कहा है कि कुछ समय पहले जब चक्की का पुल टूटा था, उस समय रणवीर सिंह निक्का ने अपनी जमीन से गुजरने वाले हर वाहन की पर्ची काटी थी। यही नहीं, निक्का ने इस दौरान एम्बुलेंस तक को भी नहीं छोड़ा था और उनकी भी पर्ची काटी थी। और अब निक्का लोगों को मकान बनाने के झूठे वादे करके पर्ची काट रहे हैं और लोगों को गुमराह कर रहे हैं। वहीं नूरपुर युवा कांग्रेस के अध्यक्ष सतवीर सिंह ने कहा है कि रणवीर सिंह आज लोगों को गुमराह कर रहे हैं और झूठे वादे कर लोगों को बरगलाने का काम कर रहे हैं।
सोशल मीडिया की तरफ से या लोगों की तरफ से हमें एक सूचना, एक संदेश प्राप्त हुआ कि नूरपुर के जो पिछले कम से कम पंद्रह सालों से जो महामंत्री हैं रणबीर सिंह निक्का जी, उनकी तरफ से हर पंचायत में जहां पर वो अपने दौरे में जा रहे हैं, हमें कोई आपत्ति नहीं है, आप इलेक्शन लड़ रहे हो आप लड़िए, लेकिन जैसे ही वो अपनी पंचायतों में जा रहे हैं तो जिसका स्लेट वाला मकान है उसको अपनी एक पर्ची दे के आ रहे हैं। और हर व्यक्ति को, चाहे वो महिला हो या बुजुर्ग हो, हर कोई यही बोल रहा है कि आप मुझे जिताओ, सबसे पहला मकान आपका मैं बना के दूंगा।
हमारे जो आजकल इलेक्शन आ गया है, हमारे एक समाज सेवी हैं रणवीर सिंह निक्का जी, ये लोगों को गुमराह कर रहे हैं। समाज सेवी तो बने हुए हैं। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, कुछ समय पहले जब चक्की का पुल टूटा था, हर कोई यहाँ से जानता है, जो भी एम्बुलेंस गई वो आपने एम्बुलेंस की गाड़ी भी नहीं छोड़ी उसकी पर्ची काटने के लिए, तब आपकी सेवा वो कहाँ थी?
आज हमें हमारी विधानसभा से और कुछ सोशल मीडिया से जानकारी मिली कि कुछ भाजपा के नेता जो मकानों का गरीब आदमी को झांसा दे रहे हैं। हम उनसे, महामंत्री हैं वो निक्का जी, हम उनसे ये पूछना चाहते हैं कि जो गरीब लोगों को झांसा दिया जा रहा है, क्या उनको पैसा जो सरकार देगी या कोई और देगा या संभ्या देगी?
पूर्व मंत्री मेजर विजय सिंह मनकोटिया द्वारा कांग्रेस के सीनियर लीडर्स पर लगाए गए आरोपों के चलते कांग्रेस ओ बी सी प्रकोष्ठ और धर्मशाला यूथ कांग्रेस ने मनकोटिया पर पलटवार किया है। वहीं ओ बी सी कांग्रेस जिला अध्यक्ष वीरेंद्र चौधरी, धर्मशाला यूथ कांग्रेस अध्यक्ष अश्वनी राणा, यूथ इंटक जिला अध्यक्ष शुभम सूद ने संयुक्त प्रेस वार्ता में कहा कि मनकोटिया ने सीनियर लीडर्स पर बेबुनियाद आरोप लगाना बंद न किया तो फिर उनका घेराव किया जाएगा और दस फीट का पुतला जलाया जाएगा। वहीं पूर्व मंत्री सुधीर शर्मा के बारे में दिए गए मनकोटिया के बयान पर शुभम सूद ने कहा कि भारत में जन्मा हर नागरिक जन्म से ही धरती पुत्र होता है। और वहीं उन्होंने आरोप लगाया कि प्रदेश कांग्रेस प्रभारी ने उन्हें टिकट देने से इनकार कर दिया तो कांग्रेस नेताओं के खिलाफ भड़ास निकालते निकालने पर ही मनकोटिया धर्मशाला में प्रेस वार्ता करने पहुंच गए और मनकोटिया धर्मशाला से भी भाग्य आजमा चुके हैं, लेकिन क्षेत्र की जनता ने उन्हें वापस शाहजहांपुर माफ कीजिए शाहपुर भेज दिया था। और वहीं शुभम सूद ने कहा कि कांग्रेस से टिकट न मिलने से बौखलाए मनकोटिया मीडिया से सुर्खियां बटोरने के लिए हर इस तरह की अनाप शनाप बयानबाजी करने लगे हैं, जिसे सहन नहीं किया जाएगा।
मेजर विजय सिंह मनकोटिया जी ने पिछले कल जो कांग्रेस पार्टी पर और हमारे वरिष्ठ नेताओं पर जो आरोप लगाए थे, झूठे आरोप जो लगाए थे, उनका जवाब देने के लिए हम सभी लोग यहाँ इकट्ठे हुए थे। और मेजर मनकोटिया जी जिस तरीके से अनाप शनाप बयानबाजी कर रहे हैं, तो मेरा मानना है कि मुझे लगता है मेजर मनकोटिया जी का जो मानसिक संतुलन है वो हिल चुका है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी के पास वो पिछले कई दिनों से दिल्ली दरबार में यही आस लगाकर बैठे थे कि शाहपुर विधानसभा क्षेत्र से उनको कांग्रेस की टिकट मिले, लेकिन कांग्रेस पार्टी सदैव काम करने वाले व्यक्तियों को।
प्रदेश के हाई कोर्ट ने देवी देवताओं के तीन सौ पैंसठ किरदारों को नोटिस जारी कर दिए हैं और देवी देवताओं की जमीन का हिसाब न्यायालय में रखें। ये बात प्रेस क्लब ऑफ कुल्लू में देव संस्कृति ट्रस्ट के प्रमुख ट्रस्टी ओम प्रकाश शर्मा ने कह दी है। और वहीं उन्होंने कहा है कि देवी देवताओं की चौरासी हजार बीघा जमीन मुजारों के नाम चली गई है और अब देवी देवता भूमिहीन हो गए हैं और मुजारों ने देवी देवताओं की चाकरी करना छोड़ दी है। और वहीं उन्होंने कहा है कि पंद्रह नवंबर को सभी कारदारों को हाई कोर्ट में हाजिर होना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि देवी देवताओं के पक्ष में देव संस्कृति ट्रस्ट ने हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है और अब देवी देवताओं को न्याय मिल सकेगा।
नौ बाई को हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट में चैरिटेबल ट्रस्ट द्वारा दायर याचिका पर सुनवाई हुई, जिसमें हाई कोर्ट ने समस्त कुल्लू जिला के तीन सौ पैंसठ देवी देवताओं को नोटिस जारी किए और इस नोटिस में जो भूमिका हमारे एडवोकेट आनंद शर्मा ने निभाई है, हम कुल्लू जिला देव समाज उनकी कदर करता है। आगे जो पंद्रह ग्यारह बाईस को इसका जवाब समस्त कारदारों ने असलातन या वकालतन हाईकोर्ट को दे।
ऊना जिला निर्वाचन अधिकारी और उपायुक्त राघव शर्मा ने आगामी विस चुनावों के मद्देनजर आदर्श आचार संहिता की अनुपालना सुनिश्चित कराने के लिए सभी राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ आज ऊना में एक बैठक की है। वहीं बैठक में उपायुक्त राघव शर्मा ने कहा है कि आरंभ की थी और आगामी विस चुनाव में तेरह प्रकार की अनुमतियां इसी वेबसाइट के माध्यम से प्रदान की जाएंगी। साथ ही उन्होंने कहा है कि किसी भी प्रकार की अनुमति के लिए कम से कम अड़तालीस घंटे पहले आवेदन करना होगा ताकि उस पर समय सीमा के भीतर कार्रवाई की जा सके। इसके अतिरिक्त राघव शर्मा ने कहा है कि सभी राजनीतिक दल आदर्श आचार संहिता की अनुपालना में सहयोग दें और आदर्श आचार संहिता के अनुपालन पर प्रशासन की कड़ी नजर रखी जाएगी। उन्होंने कहा कि अवहेलना करने के चुनाव आयोग कड़ी कार्रवाई कर सकता है।
भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार आज जिला ऊना के सभी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके प्रतिनिधियों के साथ एक बैठक आयोजित की गई है, जिसमें आगामी विधानसभा चुनावों के लिए जारी किए जाने वाली परमिशंस के संबंध में सुविधा ऐप जो भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जारी की गई है उसके बारे में उन्हें जानकारी दी गई है। साथ ही मॉडल कोड ऑफ।
वहीं विश्व रैबीज दिवस के अवसर पर ही सोलन के जिला पशु चिकित्सालय सहित पशुपालन विभाग द्वारा सभी पशु प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों सहित गांव-गांव जाकर पशु फार्मासिस्ट द्वारा कुत्ते बिल्लियों को एंटी रैबीज का निःशुल्क टीकाकरण किया गया है ताकि रैबीज की बीमारी को रोका जा सके। मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि सैकड़ों कुत्ते बिल्लियों को टीकाकरण सोलह जिला माफ कीजिए सोलन जिला में किया गया है। वहीं पशु कल्याण पखवाड़े के अंतर्गत पशुओं में होने वाली बीमारियों के बारे में जागरूक किया जाएगा।
Doctor Sandeep Thakur, incharge veterinary polyclinic Solan. आज वर्ल्ड रेबीज़ डे है और विभाग इसको बड़े जोर के स्तर पे हर इंस्टीट्यूशन पे मना रहा है। आज हमारे यहाँ भी लगभग बीस एक डॉग्स को हम एंटी रेबीज़ वैक्सीनेशन जो है फ्री ऑफ कॉस्ट हमने लगाई है। World rabies day.
फिलहाल Bulletin में इतना ही।